अगर तुम सूरज की तरह, अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलना सीखो। अगर जिंदगी में कामयाब होना चाहते हो तो सूरज की तरह समय पर उगना सीखो। ठीक है बच्चों। हेलो माय डियर, कैसे हैं आप सब? आप सबका RUWEZ CLASSES में स्वागत है। चलिए आज का प्रश्न हम लोग स्टार्ट करते हैं। कौन सी प्रश्न है चलिए हम लोग बताते हैं। ठीक है, तो वो प्रश्न क्या है यहाँ पर दिया हुआ है आपका। ठीक है, तो देखिए प्रश्न क्या दिया हुआ है कि स्वराज पार्टी की स्थापना एवं उद्देश्य की विवेचना करें। देखो सबसे पहले तुम्हें समझना होगा स्वराज, स्वराज का मतलब क्या होता है ना, जो पूरी राज्य, उनको पूरा राज्य ही चाहिए। ठीक है, और ये बात का जो है क्यों हुआ था उद्देश्य और किस बात पे हुआ था, चलिए मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू, ठीक है, यानी स्वराज पार्टी की स्थापना जो किया था वो कोई और नहीं, मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास, यानी चित्तरंजन दास ने की। किसका? स्वराज पार्टी का। यानी स्वराज पार्टी का जो मतलब जो क्या कहते हैं कि स्थापना जो किया तो वो मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास ने की। ठीक है, मार्च 1923 ईस्वी में, ध्यान से सुनिएगा कि मार्च 1923 ईस्वी में प्रथम स्वराज दल का सम्मेलन इलाहाबाद में हुआ। कहां पर हुआ? ध्यान से सुनिएगा, इलाहाबाद में हुआ। कहां पर हुआ? इलाहाबाद में। ठीक है, स्वराज दल का मुख्य उद्देश्य, यानी कहता है कि स्वराज दल का मुख्य उद्देश्य भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से भिन्न नहीं था। यानी ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो इसका जो भी जो, जो, जो ये गठन किया था, ये दोनों ही दल मतलब कुछ अलग नहीं था, दोनों ही दल जो है कोई अलग नहीं था। ठीक है, तो वही कहता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से भिन्न नहीं था क्योंकि ये भी स्वराज चाहते थे। यानी कि कहने का बात है कि मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास वो भी स्वराज चाहते थे, और उसके बाद और बाकी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भिन्नता, यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ये भी क्या चाहते थे, स्वराज ही चाहते थे। ठीक है, उसके बाद लेकिन इनके रास्ते थोड़े अलग थे। ये थोड़ा सा क्या था, ये गरम दल के आदमी थे। ठीक है, वो जो मोतीलाल नेहरू जो थे वो गरम दल के थे, और ये जो गांधी जी वाले जो, जो ये थे, ये जो से ये था गठन था, तो ये क्या था, थोड़ा नरम दल से बात करने वाले में थे। ठीक है, अब आगे की बात समझिए, लेकिन इनके रास्ते थोड़ा अलग थे। ये भारत में अंग्रेजों द्वारा चलाई गई यानी सारी परंपराओं का अंत चाहते थे। यही था स्वराज पार्टी का यानी स्वराज का कहने का थॉट। ठीक है, और यही था स्वराज में जानने का।
और स्वराज का यही मतलब था और उसका उद्देश्य भी यही था। उसका उद्देश्य यानी कि जो मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास और उसके बाद राष्ट्रीय यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संगठन जो हुआ था, वो भी और ये दोनों दोनों ही क्या चाहते थे? स्वराज चाहते थे। और दोनों को स्वराज की प्राप्ति के लिए ही ये ये जो है क्या किया गया था, यानी स्थापना किया था इसी उद्देश्य से। और इसका विवेचना यही था कि अंग्रेजों द्वारा जितने भी बनाए गए कानून हैं उनको क्या करें, यानी तहस नहस कर दिया जाए, उनके कानून को रद्द कर दिया जाए। ठीक है, तो ये वो थी। और कहा कि उनके द्वारा बनाए गए जो परंपरा है उन परंपराओं को क्या किया जाए, खत्म कर दिया जाए। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। ठीक है, तो चलिए प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए मैं आपको दूसरा प्रश्न समझाता हूं। चलिए दूसरा प्रश्न क्या दिया हुआ आपका कि खेड़ा आंदोलन पर प्रकाश डालें। देखिए सबसे पहली बात समझना होगा कि खेड़ा, खेड़ा एक जगह है और वो जगह कहां पर है ये बात आपको अभी समझ में आ जाएगा। तो देखिए खेड़ा आंदोलन पर प्रकाश डालिए तो कहता है गुजरात के खेड़ा यानी गुजरात के खेड़ा जिले में गांधी जी यानी गांधी ने लगान की माफी के लिए किसानों की मांग का समर्थन किया। ठीक है, अब मैं बताता हूं आपको, समझाता हूं इस बात को। देखिए दरअसल हुआ क्या था ना कि जो गुजरात में जो है ना जितने भी किसान थे और गुजरात के खेड़ा, खेड़ा जिला यानी गुजरात के अंदर एक खेड़ा जिला था, उस जिला के अंदर वहां के जो किसान जो थे ना वो थोड़ा बहुत परेशान थे। क्यों परेशान थे? क्योंकि उनकी फसलें जो है ना नुकसान हो गया था। उसका नुकसान होने का सबसे बड़ा क्या कारण था? वो नुकसान होने का सबसे बड़ा कारण था कि वहां बहुत तेजी से यानी कि बारिश हो गई थी और इतनी तेज बारिश हुई थी जिस वजह से फसलें जो फसल थी वो खरीफ की फसल थी, वो खरीफ की फसल क्या हो गया था, नुकसान हो गया था। तो वहां के गुजरात के जो किसान थे यानी खेड़ा जिले के किसान जो थे वो ब्रिटिश गवर्नमेंट से कह रहा था कि हम आपको इस बार लगान नहीं दे पाएंगे। ठीक है, अगर हम आपको लगान देंगे तो हम क्या खाएंगे, हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। तो मैं चाहता हूं कि इस बार आप हमारे लगान को माफ कर दे। लेकिन अंग्रेजों ने यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट का कहना था कि मैं ये कानून के खिलाफ है और मैं ये काम नहीं कर सकता, इसीलिए आपको लगान भरनी ही होगी। और किसान बहुत ज्यादा घबराए हुए थे। इस बीच में हमारे जो महात्मा गांधी, ठीक है, वो फिर क्या किए, गांधी जी को इस बात की जब खबर हुई तो गांधी जी ने यानी कि खेड़े जिला में यानी खेड़ा जिला में वो पहुंचे और पहुंचने के बाद किसानों की बातों को समझे और समझने के बाद उसने अंग्रेजों से यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट से बात किया कि आप इनकी जो है जो लगान जो इनकी जो फसलें नुकसान हुई तो इस बार इनके लगान को आप माफ कर दीजिए। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस बात से मानने से इनकार कर दिया कि नहीं, ये हो नहीं सकता, इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि आपको मालूम है कि ये कानून के खिलाफ है, क्योंकि लगान देना ये तो पहले से ही तय हो चुका था। अब अगर ये लगान नहीं देंगे तो हमारे जो है कानून के खिलाफ हो जाएँगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप ये लगान जरूर दें, ठीक है। लेकिन जब ये बातें बोला तो गांधी जी ने कहा कि देखो, बारिश के कारण फसलें नुकसान हो गई, मैं चाहता हूं कि इनकी फसलों की जो, जो मुश्किलें आई है इनकी फसलों को ये, ये इनकी इसकी लगान इस बार माफ कर दिया जाए। देखो, बेशक गांधी जी ये बात जानते थे कि लगान माफ कराना ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये कानून के अधिनियम के खिलाफ था, यानी कानून में ये पारित हो चुका था और ब्रिटिश ने ऐसे कानून बना दिए थे कि लगान माफ नहीं किया जा सकता है, लगान को माफ नहीं किया जा सकता। और यही सोच करके उसने क्या किया, जो है लगान के लिए जब अंग्रेजों से यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट से जब ये बात कहा गया तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, ये नहीं हो सकता। तब जाके गांधी जी ने क्या किए, सत्याग्रह यानी कि सत्याग्रह आंदोलन चालू कर दिए। और कब चालू किए, आइए मैं पढ़ के सुनाता हूँ। गुजरात के खेड़ा जिले में गांधी जी ने लगान की माफी को के लिए किसानों की मांग का समर्थन किया, यानी किसानों का वो समर्थन किया कि अब करना ही पड़ेगा, नहीं करेगा तो किसान बेचारे कहाँ जाएंगे, क्योंकि उस, क्योंकि सन 1917 ईस्वी में अधिक बारिश के कारण खरीफ की फसलें यानी खरीफ की फसल काफी मात्रा में नष्ट हो गया था। यानी वहां इतनी तेजी से बारिश हुई थी जिस वजह से क्या हुआ, खरीफ की फसल जो है वह खत्म हो चुके थे, ठीक है। तो लगान कानून के अंतर्गत ऐसी स्थिति में लगान माफी का प्रावधान तो नहीं था। ये बात गांधी जी बेशक जानते थे कि लगान माफ करना ये संभव तो नहीं है, लेकिन गोरे लोगों से, ब्रिटिश गवर्नमेंट से तो इसकी अपील करनी ही होगी। अगर अपील से ना सुने तो हम लोगों को क्या होगा, धरना प्रदर्शन करना होगा। और धरना प्रदर्शन में हमें आंदोलन करना है, और आंदोलन में क्या, कोई हमें हथियार नहीं उठाना, बस हमें आंदोलन करना, प्रोटेस्ट करते रहना कि भाई इस बार हमारी लगान को माफ किया जाए, किया जाए, किया जाए, ठीक है। तो फिर क्या किया कि 22 जून, ध्यान से सुनिएगा, 22 जून यानी 1918 ईस्वी में ईस्वी को आंदोलन की शुरुआत हो गया। यानी गांधी जी ने कहा कि ठीक है, अगर आप मेरी बात नहीं मानेंगे तो हम लोग मजबूरन में क्या करेंगे, हम लोग आंदोलन करेंगे। और वो आंदोलन करना शुरू भी कर दिए। जब आंदोलन करना शुरू कर दिए तो अंततः अंग्रेजों को लगा कि अगर गांधी जी जिस महफिल में उतर चुका है और जब किसानों को सपोर्ट करने के लिए आ गया, मदद करने के लिए आ गया, तो यकीनन है कि गांधी जी इस कानून को मनवा ही लेगा। फॉर एग्जाम्पल, बिहार में भी किसान आंदोलन हुई थी और सत्य यानी कि चंपारण सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, वहां नील की खेती को लेकर के बगावत हुई थी, तो वहां भी मनवाए थे और किसानों की जरूरतों को माना था और किसान अपनी मर्जी से खेती करना शुरू किया था। ठीक वैसे ही उसने ये बात सोचा, तो 22 जून यानी 1918 ईस्वी को यानी को आंदोलन की शुरुआत हो गया। अंततः अंग्रेजी हुकूमत को किसानों की लगान माफ करना पड़ा।
और किसान अपनी मर्जी से खेती करना शुरू किया और उनके, उनसे वो क्या हो गए, निडर हो गए और वो डरना बंद कर दिए। ठीक है, तो मुझे जहां तक मुझे लगा कि मैं आप लोगों को जो प्रश्न समझा, I hope कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अगर आप लोगों को मेरी मैं जो वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो और कमेंट में जरूर लिखना। ठीक है, तो चलिए आप लोग मेरी वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो पहले नंबर प्रश्न का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, चलिए ये रहा आपका पहला प्रश्न का स्क्रीनशॉट आपको मिल रहा होगा। ठीक है, चलिए प्रश्न का स्क्रीनशॉट हो गया आपका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। चलिए थोड़ा सा, हाँ अब ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न का भी हो गया, खेखड़ा आंदोलन प्रकाश पर। ठीक है, चलिए दोनों प्रश्न का जवाब मिल गया। ठीक है।